नमस्कार, न्यूज टाइम्स के इस बुलेटिन में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं तृप्ति विश्वकर्मा। आइए खबरों का सिलसिला अब शुरू करते हैं। पश्चिमी सिंहभूम जिला पुलिस ने गोइलकेरा थाना से भाकपा माओवादी संगठन के सदस्य मोटे बोईपाई उर्फ बाबूलाल बोईपाई को गिरफ्तार किया है। पुलिस को सूचना मिली थी कि मोटे बोईपाई उर्फ बाबूलाल बोईपाई गोइलकेरा बाजार आया हुआ है, जिसके बाद पुलिस ने बाजार में छापेमारी करते हुए उसे गिरफ्तार किया। मोटे बोईपाई उर्फ बाबूलाल बोईपाई ने प्रतिबंधित भाकपा माओवादी उग्रवादियों के साथ मिलकर मार्च 2018 में बराईबीर के सिवा तैसुम की हत्या में अपनी संलिप्तता स्वीकार किया है। एक अन्य मामले में पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि गोइलकेरा थाना के ग्राम टुंडिका में जिम्बर डोंको के पास दो देसी बंदूक एवं जिंदा कारतूस है, जिससे वह ग्रामीणों को धमकाता रहता है। इस सूचना पर पुलिस टीम द्वारा तुंडिका गांव से डिबर जोंको को दो देसी बंदूक एवं दो जिंदा कारतूस के साथ विधिवत गिरफ्तार किया गया। दोनों को पुलिस द्वारा शुक्रवार को जेल भेजा गया। झारखंड राज्य के पश्चिमी सिंहभूम जिले का राष्ट्रीय राजमार्ग 75 ई का हाल बेहाल है। इस सड़क की हालत यह है कि पता ही नहीं चलता है कि सड़क में गड्ढे हैं या गड्ढे में सड़क है। जर्जर सड़क होने के कारण लोगों का आवागमन ठप है। बावजूद आवागमन करने के लिए मजबूर लोग अपनी जान हथेली पर लेकर चलने को विवश हैं। कहने को तो यह जिला काफी पुराना है। चाईबासा पश्चिमी सिंहभूम जिला का ही नहीं बल्कि कोल्हान प्रमंडल का मुख्यालय है। राष्ट्रीय राजमार्ग 75 ई सड़क झारखंड से उड़ीसा राज्य को जोड़ती है, जिसके कारण यह सड़क काफी व्यस्त है। यह सड़क चाईबासा से जैतगढ़ तक एन एच पचहत्तर ई एक सौ चौवालीस से 202 किलोमीटर है। सड़क जर्जर होने के कारण आए दिन इस पर दुर्घटनाएं होती रहती हैं। बावजूद इस सड़क का सूद लेने वाला कोई नहीं है। सड़क की मरम्मती के नाम पर गड्ढे भरने की औपचारिकताएं पूरी करने के लिए करीब सवा तीन करोड़ रुपए की निविदा निकाल दी गई है। सड़क का गड्ढा भरने के नाम पर एक बार फिर रुपए का बंदर बांट होगा। गड्ढे तो तत्काल में भर दिए जाएंगे, लेकिन सड़क की स्थिति कुछ समय बाद अपनी स्थिति में आ जाएगी।
ये जो हमारा जो हाटगमरिया और चाईबासा के बीच जो सड़क है वो लगभग दो सालों से ख़राब है और इसके लिए हमें सेरेंगसिया होके या बलंडिया से होके आना पड़ता है। इसके लिए बत्तीस किलोमीटर की दूरी हमें पचास किलोमीटर में तय करनी पड़ती है। एक तरह से जो इकोनॉमिकली कमज़ोर हैं या लॉकडाउन के बाद जिनके पास सुविधा नहीं है, उनको बहुत बड़ी समस्या आने जाने के लिए। इकोनॉमिकली भी ज़्यादा पड़ता है, फ्यूल का तेल का दाम बढ़ रहा है और एक आवाजाही जो सुगम था हैं, जो बीच के जो कस्बे हैं जैसे पानी हो गए, तालाबुरू हो गए, माटागुट हो गए, यहाँ के लोग अपने अगर गाड़ी अपनी गाड़ी है तो ही सफ़र कर पाते हैं, अन्यथा उनको बुक करना पड़ता है। तो ये बहुत बड़ी समस्या है लोगों के लिए। और एक अच्छी सड़क अगर होगी तो इकोनॉमिकली देश के लिए भागीदारी होगा वो।
इस जिला ने झारखंड सरकार को बनाने में पाँच विधायक दिया है, जिसमें चार विधायक झामुमो और एक विधायक कांग्रेस से है। सिंहभूम की सांसद कांग्रेस पार्टी से हैं। जिले की एक विधायक मंत्री भी हैं। इसके बाद भी सड़क का यह हाल है। कहने के लिए तो सड़क की मरम्मती के लिए विधायक, सांसद समय समय पर अपनी आवाज़ उठाते रहते हैं, लेकिन इनकी आवाज़ कहाँ कुंद हो जाती है यह उन्हें भी नहीं पता। हाटगमरिया बरायबुरु सड़क के निर्माण के लिए तेरह वर्ष पूर्व आवाज़ उठाकर निर्दलीय विधायक मधु कोड़ा मुख्यमंत्री बन गए थे। फिलहाल इस सड़क निर्माण को लेकर उनकी आवाज़ भी बंद हो गई है। इस सड़क पर आवागमन करने वाले लोग यही सवाल करते हैं कि आखिरकार यह सड़क कब बनेगी, लेकिन इसका जवाब फिलहाल किसी के पास नहीं है। सड़क की मरम्मती के नाम पर राष्ट्रीय उच्च पथ प्रमंडल के पास एक जवाब है। इसके लिए 16 जुलाई को निविदा निकाल दी गई है। निविदा का कार्य पूर्ण होने पर जल्द ही मरम्मती का कार्य शुरू कर दिया जाएगा। एन एच पचहत्तर ई सड़क की स्थिति यह है कि इस पर वाहन हिचकोला खाकर चलने पर विवश है। दो राज्यों को जोड़ने वाली सड़क चाईबासा से 60 किलोमीटर की दूरी तय करने में करीब तीन घंटे का समय लग जाता है। सड़कों पर वाहन को चलते हुए देखकर आप सहज अंदाजा लगा सकते हैं कि इसकी स्थिति क्या है। अर्थव्यवस्था के तौर पर भी यह सड़क काफ़ी मायने रखता है। इस सड़क से सैकड़ों की संख्या में आयरन ओर लदा वाहन का आवागमन भी होता है। काफ़ी संख्या में वाहन के आवागमन होने से धूल उड़ने के कारण ग्रामीणों का प्रदूषण के कारण जीवन संकटमय हो गया है। राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी ने उनसे वार्ता करते हुए स्पष्ट कहा था कि केंद्र सरकार के पास राशि की कमी नहीं है।
आप योजना तैयार कर दें, सड़क निर्माण कराना हमारी ज़िम्मेदारी है। बावजूद सड़क का निर्माण नहीं हो पाना ज़िले के राजनीतिक इच्छा शक्ति को परिलक्षित करता है। फ़िलहाल इस सड़क निर्माण को लेकर लोग जनप्रतिनिधि पर नहीं बल्कि भगवान भरोसे हैं।
हम लोग इस चाईबासा से जिंकपानी होते हुए ये रोड उड़ीसा किरीबुरू ये इस रोड को टच करती है और ये विशेषकर इस, इस रोड को एक आयरन जो लेकर के आती है इस रोड के रूप में जाना जाता है कि लोग इस रोड की खराबी की वजह से इस मेन रोड में लोग जाना नहीं चाहते हैं। आज सिंहपुकुरिया से एक साइड चले जाते हैं लोग जांगीबुरु की ओर और, दूसरे साइड चले जाते हैं जो सेरेंगसिया घाटी इस रोड में। इस रोड को लोग टच करना ही नहीं चाहते हैं जनता। इस पर
कितने दिनों से ऐसी स्थिति है?
ये लगभग हम लोग अभी ढाई साल से देख रहे हैं और इसके पूर्व अखबार के माध्यम से हम लोग को जानकारी मिली थी कि इस रोड को जो है ना एनएच में विस्तार किया जाएगा और इसका निर्माण कार्य जारी है। तो लेकिन अब निर्माण कार्य भी लगभग ये बंद है और बन ही नहीं रही है। इस रोड में बहुत तरह से स्कूल के लोग लोग आते हैं, हॉस्पिटल के लिए लोग आते हैं, बहुत सारे एंबुलेंस फंस जाती है और हमेशा से ये रोड जाम की स्थिति में बने रहती है।
तो सरकार आपकी है तो आपकी सरकार क्या कर रही है? सरकार के आए हुए भी अब साल भर बीतने गया है।
इसमें समझते हैं कि इस रोड से एक मझगांव विधानसभा, जगन्नाथ, इसके पूर्व की सरकारों ने भी शायद इसको पहल की थी, लेकिन धरातल पर किसी प्रकार का काम नहीं हो पाया। हम लोग उम्मीद करते हैं कि इस सरकार में इस रोड से इतने जनप्रतिनिधि और मंत्रीगण आना जाना करते हैं, इस रोड की निर्माण या मरम्मती जल्द हो जाए।
सोनुआ गोइलकेरा मुख्य सड़क निर्माण में घर और ज़मीन का मुआवजा राशि के मुद्दे पर पूर्व मंत्री बड़कुंवर गागराई ने सोनुआ के झाड़गांव चांदीपोस में ग्रामीणों के साथ बैठक की। मौके पर ग्रामीणों ने पूर्व मंत्री को बताया कि कई ग्रामीणों के घर और ज़मीन के मुआवजा राशि का विभाग द्वारा उचित मूल्यांकन नहीं किया गया है। इस पर पूर्व मंत्री ने ग्रामीणों को आश्वासन दिया कि वे जल्द इस मामले में जिला मुख्यालय में संबंधित विभाग के अधिकारियों से बात करेंगे और जिनके मूल्यांकन में त्रुटि है, उनके घर और ज़मीन का फिर से मापी करवाने का प्रयास करेंगे, जिससे कि लोगों को उनके घर और ज़मीन का उचित मुआवजा राशि मिले।
लांदूपदा पंचायत के मटकमबेड़ा गांव के 25 केवी के खराब पड़े ट्रांसफार्मर के बदले तिरसठ केवी का ट्रांसफार्मर एवं कराईकेला पंचायत के गोपालपुर में 25 केवी के ट्रांसफार्मर का भाजपा नेता जेबी तुबिद ने उद्घाटन किया। खराब पड़े ट्रांसफार्मर की वजह से कई महीनों से गांव के लोग बिजली की समस्या से जूझ रहे थे। मंडल अध्यक्ष के द्वारा इस समस्या के बारे में जेबी तुबिद को सूचित किया गया। तुबिद ने समस्या को संज्ञान में लेते हुए दोनों गांव में ट्रांसफार्मर की व्यवस्था कराई एवं ट्रांसफार्मर का विधिवत उद्घाटन किया। उद्घाटन समारोह में मुख्य रूप से एसटी मोर्चा प्रदेश महामंत्री विजय कुमार मेलगांडी, पूर्व विधायक चुमनू उरांव, एसटी मोर्चा प्रदेश कार्य समिति सदस्य अनिल बोदरा उपस्थित थे। पश्चिमी सिंहभूम जिले के civil surgeon doctor Om Prakash Gupta ने कहा कि 17 अप्रैल को सदर अस्पताल चाईबासा सहित जिला के 14 सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में सर्वाइकल कैंसर कैंप का आयोजन किया गया है। यह कैंप सुबह 10 बजे से अपराह्न 3 बजे तक होगा। राजस्थान स्वीट्स यानी शुद्धता की गारंटी, स्वीट्स, स्नैक्स और बेकरी आइटम की विशाल रेंज और वह भी उचित कीमत पर। Rungta steel solid G greater strength और extreme flexibility 500 D TMT rebars. Rungta steel की ओर से न्यूज़ टाइम्स के स्थापना दिवस पर सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। मुफस्सिल थाना क्षेत्र के उलीहातू गांव में गुरुवार की आधी रात को अज्ञात हथियारों ने 60 वर्षीय विधवा महिला दुर्गी कुई की सुप्तावस्था में गला दबाकर हत्या कर दी। शुक्रवार की सुबह ग्रामीण मुंडा द्वारा घटना की सूचना थाना को दी गई। सूचना पाकर मुफस्सिल थाना पुलिस घटनास्थल पर पहुंची। शव का पंचनामा करने के बाद शव को अपने कब्जे में किया और सदर अस्पताल में पोस्टमार्टम कराने के बाद परिजनों को सौंप दिया। सदर अस्पताल में शुक्रवार भोर को करीब चार बजे अजीबोगरीब घटना घटी, जो शुक्रवार को दिन भर चर्चा का विषय बना हुआ था। हुआ यह कि सदर अस्पताल में एडमिट मानसिक रोगी 20 वर्षीय कल्याणपुर गुटुसाई निवासी डाडू उर्फ आनंद मिचियारी शुक्रवार भोर को करीब चार बजे छत पर चढ़कर लिफ्ट के लिए खुला छोड़े गए 50 फीट गहरे खाई में कूद गया, लेकिन ईश्वर की लीला ही कहिए, मरीज करीब 50 फीट नीचे खाई में कूदने के बावजूद जिंदा बच गया।
झारखंड में ग्राम पंचायतों की छह महीने का और विस्तार कर दिया गया है। राज्यपाल रमेश बैस ने इससे जुड़े हुए अध्यादेश को शुक्रवार को मंजूरी दे दी है। गौरतलब है कि झारखंड राज्य में पंचायतों का कार्यकाल समाप्त हो चुका है। कोविड के कारण सरकार चुनाव कराना नहीं चाह रही है। इसके अलावे कुछ पंचायतों का नए सिरे से परिसीमन करना बाकी है। पंचायत चुनाव को लेकर सरकार का कहना है कि इसमें बड़ी राशि खर्च होती है, इसलिए संबंधित मंत्री का कहना है कि सरकार के पास फंड का अभाव है। इन सभी कारणों को लेकर ग्रामीण विकास मंत्री ने कहा कि पंचायत चुनाव दिसंबर तक नहीं कराया जा सकता है, जिसके बाद राज्यपाल ने पंचायत प्रतिनिधियों को छह महीने के सेवा विस्तार अध्यादेश को मंजूरी दी है। पश्चिमी सिंहभूम जिले में अपराध नियंत्रण के लिए पुलिस अधीक्षक अजय लिंडा ने अंतर्राज्यीय सीमा पर जिला में छह स्थानों पर चेक नाका लगाया है। जिले के छह स्थानों में लगाए गए चेक नाका पर अपराध निरोधक चेकिंग की जाएगी। चेकिंग के दौरान अवैध हथियार, अवैध शराब और तस्करी करने वाले वाहनों की जांच की जाएगी। चेकिंग स्थल तातनगर ओपी के मीरूडीह, नोवामुंडी के जोजो कैंप, बड़ा जामदा के नालदा, जराईकेला में सीआरपीएफ कैंप के पास, मझगांव में बेनी सागर और जगन्नाथपुर में जैतगढ़ के पास लगाया गया है। सभी चेकिंग स्थल में संबंधित थाना के पुलिस द्वारा जांच किया जाएगा। टोंटो प्रखंड के हिस्सा सुरनिया के पास जंगल के बीच प्रस्तावित आदर्श एकलव्य मॉडल आवासीय विद्यालय के निर्माण जांच के घेरे में आ गया है। ग्रामीणों की शिकायत पर चाईबासा के विधायक निरीक्षण में विधायक ने पाया कि बड़ी संख्या में पेड़ पौधे जेसीबी द्वारा उखाड़कर फेंक दिए गए हैं। वहीं इस प्रोजेक्ट के निर्माण होने से और हजारों बड़े और छोटे पेड़ को हटाने की संभावना है। विधायक ने वन विभाग से बिना एनओसी के लिए जंगल नष्ट किए जाने के मामले पर नाराजगी जताई और संबंधित एजेंसी के कर्मियों को फटकार लगाई। विधायक दीपक बिरुआ ने कहा कि निर्माण के लिए जो भी नियम और प्रक्रिया है, पूरा किया जाना चाहिए। जिस तरह पेड़ नष्ट किया जा रहा है, यह पर्यावरण के लिए अच्छा संकेत नहीं है। निर्माण के लिए वन क्षेत्र का खात्मा किया जा रहा है। इस संबंध में वन विभाग पदाधिकारी से वह बात करेंगे। अभी के लिए बस इतना ही। कुछ और खबरों के साथ हम फिर हाजिर होंगे। तब तक न्यूज़ टाइम्स की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।